नमस्कार, जी डिजिटल की दुनिया में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं यहाँ पर विनीत और मेरे साथ हैं साथ में ललित, और हम लोग दुनिया की जो सबसे मशहूर लीग है आईपीएल, उसको लेकर आपके साथ जुड़े हैं। तो अब तक पांच मैच खेले जा चुके हैं और जो छठा मैच है चेन्नई सुपर किंग्स और लखनऊ सुपरजायंट्स के बीच होने वाला है, जिसे देखकर हम ये कह सकते हैं कि लग रहा है कि लखनऊ सुपरजायंट्स की टीम ने इस सीजन का आगाज वहीं से किया है जहां उसने पिछली बार प्लेऑफ में छोड़ा था। वहीं चेन्नई सुपर किंग्स आज भी अभी तक जीत की तलाश में है, वो अपनी लय हासिल करने चाह, चाह रही है और जो पिछले सीजन उसके साथ जो समस्याएं आई थी उन समस्याओं का हल खोज पाना वो भी अभी जारी है। तो आईपीएल में नया रूल आ गया है इंपैक्ट प्लेयर, लेकिन अभी हमने पहले मैच में सीएसके को उसका बहुत ज़्यादा फायदा उठाते हुए नहीं देखा। तो आज के इस मैच प्रीव्यू में हम ललित से बात करना चाहेंगे कि सीएसके की टीम आ, ये जो मैच है आपका दूसरा मैच है, उसमें वो ऐसा क्या कर सकती है जिसके तहत वो अपनी जीत की पटरी पर वापस आ सके। ललित।
बिल्कुल विनीत, आपने देखा होगा पिछले मुकाबले में धोनी उतरे थे और धोनी की जो धुरंधर आर्मी है सीएसके, उसने इस मुकाबले में शुरुआत में रन बनाए, Ruturaj Gaikwad ने अच्छे रन बनाए और एक समय लग रहा था कि 200 से ऊपर ये टारगेट पहुंच सकता है, लेकिन वही मध्यक्रम की कमजोरी।
जी बिल्कुल बिल्कुल
देखिए आपने देखा होगा कि अंबाती रायडू का स्लो खेलना, उसके बिल्कुल उसके बाद आप रविंद्र जडेजा का जल्दी बिल्कुल, और उसके बाद फिर जब गेंदबाजी की बारी आती है तो वहां पर आप देखेंगे कि आप तुषार देशपांडे को इंपैक्ट प्लेयर के रूप में लेकर आए, तो मुझे लगता है कि वो वहां पर थोड़ी सी गलती हुई धोनी से, तो इस गलती को उन्हें नहीं दोहराना होगा।
बिल्कुल काफी धीमा खेल रहे थे वो। शिवम शिवम दुबे भी उस उस लय में नहीं खेल पाए जिस खेलते हैं। बिल्कुल
तुषार देशपांडे जो लगातार आईपीएल में महंगे साबित होते रहे हैं, उनकी जगह सिमरजीत सिंह जिन्होंने पिछले सीजन में बहुत शानदार प्रदर्शन किया था, तो मुझे लगता है कि सिमरजीत पर इस बार दाव खेला जा सकता है।
बिल्कुल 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 ललित, और मुझे आ, मतलब धोनी लेकिन अपने जो गेंदबाजों को, खासतौर से युवा गेंदबाज जो हैं उनको बैक करने के लिए जाने जा सकते हैं। तो बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूँ कि सिमरजीत सिंह को मौका देना चाहिए, पर हो सकता है कि धोनी है हमेशा कुछ अलग करते हैं, वो हो सकता है तुषार देशपांडे को
लेकिन अलग करने के चक्कर में गलतियां ज्यादा हो रही हैं पिछले सीजन से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और जैसा कि हम अक्सर देखते हैं कि जब भी मै, क्रिकेट मैच में गंभीर वर्सेस धोनी की बात होती है, दोनों ही खिलाड़ी दिमाग से बहुत ज्यादा चुस्त दुरुस्त, गेम प्लान क्या करना है, किस रणनीति के तहत विपक्षी टीम का मनोबल तोड़ना है, ये सारा चीज प्लान करके आते हैं। तो कल के मैच में कौन भारी पड़ने वाला है ललित, गंभीर का दिमाग या धोनी का वो धुरंधरपन की किसी को भी कभी भी चौंका सकते हैं, जिसके लिए हमेशा फेमस है?
बिल्कुल, देखिए लखनऊ के जो लड़ाके हैं इनके कोच हैं गौतम गंभीर, और गौतम गंभीर और धोनी को लेकर लगातार हम खबरें देखते रहते हैं, और धोनी जितने चुस्त दुरुस्त और दिमाग से तेज जैसा आपने बताया, तो गंभीर भी उनसे बिल्कुल कम नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आपने देखा होगा कि पिछले मुकाबले में लखनऊ ने जब जीत हासिल करी तो उस मुकाबले में कृष्णप्पा गौतम को वो इंपैक्ट प्लेयर के रूप में लाए थे, आखिरी बॉल में सिक्स लगाया उन्होंने, विकेट लिया।
बिल्कुल, और वो बिल्कुल बहुत
तो मुझे अभी भी लगता है कि क्योंकि टीम ज्यादा मजबूत है लखनऊ की, तो जब आपके पास मजबूत टीम रहती है तो वहां पर आपकी जो योजनाएं होती हैं वो ज्यादा अच्छे से लागू हो पाती है। तो मुझे तो लगता है कि लखनऊ का पलड़ा भारी होने वाला है धोनी के खिलाफ।
बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ पे एक और चीज है, मैं दर्शकों से बताना चाहूंगा, दीपक चाहर वापसी तो कर चुके हैं, पर वो जो इंपैक्ट होता था पावर प्ले में आके दो से तीन विकेट हासिल करने का, अर्ली विकेट, वो अभी तक सीएसके को पहले मैच में हमें देखने को नहीं मिला।
बिल्कुल अर्ली विकेट लेना लग
उसके अलावा आपने राजवर्धन हांगरेकर के रूप में आपको बहुत एक अच्छा युवा गेंदबाज मिला है, टैलेंटेड गेंदबाज मिला है। आप उसका जो इस्तेमाल है वो डेथ ओवर्स में, मतलब धोनी अपने हिसाब से काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, पर डेथ ओवर्स की जो आपकी मज, मतलब कमजोरी है, जो मजबूरी है, उसको भरपाई कैसे कर सकते हैं, वो जो है राजवर्धन हांगरेकर को, धोनी को इस बात पर भी सोचना होगा कि वो उसको लेके कैसे कर सकते हैं। तो अब हम जानना चाहेंगे ललित, क्योंकि ये चेपॉक के मैदान पे ये मैच होने वाला है, तो चेपॉक के मैदान पर धोनी की टीम तीन साल बाद होम और अवे फॉर्मेट में एक बार अपने घरेलू फैंस के बीच, क्योंकि हालांकि धोनी की टीम जिस भी मैदान पे जाए वो घरेलू मैदान ही हो जाता है, हमने अहमदाबाद में भी देखा था, लेकिन यहाँ पे इस पिच के बारे में और किस तरह की प्लेइंग 11 रख सकती है सीएसके और लखनऊ सुपरजायंट्स दोनों टीमें, मैं उसके बारे में एक बार ललित से जानना चाहूंगा और जो हमें दर्शकों को बताएं कि कैसा रख सकते हैं इस बार।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए पहले तो धोनी जो है उतर रहे हैं थाला, वहां पर देखिए आप देखेंगे कि पोस्टर्स दिखेंगे थाला के, थाला थाला चिल्लाते हुए वहां पर दर्शक दिखेंगे, बहुत धोनी बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल। धोनी का क्रेज दिखेगा अलग ही,
और वहां पर एक चीज और है, आपको याद होगा कि चेन्नई के स्टेडियम में धोनी की टीम जब पहुंचती है तो एक अलग उत्साह के साथ खेलती है, क्योंकि दर्शकों का समर्थन भरपूर होता है। लेकिन मनोवैज्ञानिक तौर पर अभी भी मजबूत दिखेगी आपको लखनऊ, क्योंकि वो इस सीजन में पहला मैच जीत चुके हैं, जबकि पहला मैच धोनी की टीम हारी है।
धोनी की टीम हार चुकी है। बिल्कुल बिल्कुल
वहीं आप पिछले सीजन की बात करें तो लखनऊ की टीम ने धोनी की टीम को बुरी तरीके से हराया था, 210 रन का टारगेट दिया था पिछले सीजन में, आपको याद होगा वो मैच, उसमें 211 रन बना लिए थे लखनऊ ने पारी दूसरी पारी में।
बिल्कुल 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 याद है,
तो मुझे लगता है कि इसलिए कड़ा मुकाबला होने वाला है और इस कड़े मुकाबले के लिए जो संभावित प्लेइंग इलेवन होगी उसके बारे में मैं जल्दी से बता देता हूं।
बिल्कुल ललित,
अगर हम सीएसके की बात करें तो आपको Devon Conway, Ruturaj Gaikwad, Ben Stokes, Ambati Rayudu, Moeen Ali, Ravindra Jadeja, Shivam Dube, MS Dhoni, Mitchell Santner, Deepak Chahar और राज्यवर्धन हंगरगेकर दिखाई दे सकते हैं।
यानी कि पूरी टीम जो प्लेइंग 11 है वो पिछले मैच वाली ही रहेगी, लेकिन इंपैक्ट प्लेयर जो है वो चेंज हो सकता है, वो सिमरजीत सिंह को, ललित के अकॉर्डिंग वो सिमरजीत सिंह आ सकते हैं।
मुझे लगता है सिमरजीत को लाना चाहिए। बिल्कुल।
बिल्कुल
और लखनऊ की बात करें तो KL Rahul, Kyle Mayers, Marcus Stoinis, Deepak Hooda, Krunal Pandya, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Mark Wood, Jaydev Unadkat, Ravi Bishnoi और आवेश खान।
बिल्कुल। और ललित, अगर मतलब आपने जो प्लेइंग 11 बताई है, जो तैयार की है, वो काफी शानदार और काफी प्रभावी दिख रही है। जहां लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम एकदम मजबूत नजर आ रही है हर पक्ष में, बल्लेबाजी हो, गेंदबाजी हो और फील्डिंग, फील्डिंग के उस क्षेत्र में भी काफी मजबूत नजर आ रही है। वहीं सीएसके की टीम को जो है वो अभी भी सवाल ढूंढ रही है, उसके पास मध्य क्रम की कमजोरी है, जहां पे हमने पिछले मैच में देखा गायकवाड़ ने बहुत शानदार पारी का आगाज किया पर उनका साथ देने वाले बल्लेबाज नहीं मिल सके। उसके बाद गेंदबाजी जो एक कमजोर पक्ष नजर आ रहा है पिछले दो सीजन से, पिछले सीजन तो दीपक चाहर नहीं थे लेकिन अब दीपक चाहर वापस आ गए हैं, फिर भी वो धार, वो मजबूती आपको सीएसके के प्रहार में नजर नहीं आ रही है। हालांकि हम सभी उम्मीद करेंगे कि हमें फैंस को और हमें एक बहुत रोमांचक मैच देखने को मिले और इस रोमांचक मैच की जितनी भी रोमांचक अपडेट है वो आपको यहाँ जी डिजिटल पर मिलती रहेंगी। देखते रहे जी डिजिटल, मैं और ललित आपके साथ ऐसी ही वीडियोस के साथ आते रहेंगे। धन्यवाद।